का प्रदर्शन कैसा रहता है, एक महीने पहले के ट्रेंड क्या रहे हैं पिछले कुछ सालों में, और एक महीने बाद बाजार कैसी रेट करता है बजट के बाद, ये जानना बेहद जरूरी है। और इस पर एक दिलचस्प रिसर्च लेकर आए हैं हमारे सहयोगी Sharad Dubey. शरद, बताइए आंकड़े क्या कहानी कह रहे हैं और कैसी चाल रहती है बजट के अराउंड बाजार की?
जी बिल्कुल, निफ्टी और बाजार का जो रिलेशन है आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 2019 और 20 या यहाँ दोनों पे एक नेगेटिव रिटर्न देखने मिला था और 2019 में तो ऑलमोस्ट 12 परसेंट का डाउनटेक देखने मिला था। एक इंपॉर्टेंट आंकड़ा सामने आया है 2021 का डेटा पे, जहाँ पे 5 परसेंट का निफ्टी पे उछाल देखने मिला था बजट के दिन पे, और ये one of the largest gains देखा था ऑलमोस्ट 8 से लेके 9 साल के बीच के लेके। 2022 में ज़रूर थोड़ी सी वॉलेटिलिटी एक्सपेक्टेड है बजट के दिन में, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा, स्पेशली ग्लोबल फैक्टर्स जब आ चुके हैं। निफ्टी बैंक की अगर बात करें तो देख सकते हैं 2019 में बहुत बड़ी वेरिएंस देखी थी, एक महीना पहले लगभग 30 परसेंट गिरा था और एक महीने बाद जो है ऑलमोस्ट 26 परसेंट का उछाल देखने मिला था। हालांकि सपाट लेवल्स के रहे हैं मोर और लेस रिटर्न्स, लेकिन 2021 में 8 परसेंट का जंप देखने मिला था निफ्टी बैंक में, और ये जो है निफ्टी और निफ्टी बैंक दोनों में सुपरलेटिव रिटर्न्स देखने मिला था। ब्रॉडर इंडिसेस में बात करें तो स्पेशली 2021 में जो ऑलमोस्ट 13 परसेंट जो है भागा था एक महीने बाद, और ये एक बहुत बड़ी ब्रॉड बेस्ड रैली देखने मिली थी मिड कैप इंडिसेस में। IT index की भी बात कर लेते हैं तो ये जो IT index है मोर और लेस जो है एक रेंज बाउंड देखे गई है, भले आप एक महीने के पहले लीजिए, बजट के दिन ले लीजिए या एक महीने बाद ले लीजिए। और ये जो है लेकिन 2022 में जो है एक महीना पहले लगभग 13 परसेंट का गिरावट देखने मिला था, ग्लोबल IT sell off हुआ था और भारत के वैल्यूएशंस भी महंगे थे IT के। मेटल इंडिसेस की बात करें तो एक शानदार मूवमेंट देखने मिला था मेटल इंडिसेस का 2019 में, एक महीने के बजट के पहले लगभग 20 परसेंट भागा और ये रिपीट हुआ 2026 में। एक बड़ा जो है आपके मेटल की साइकिल जो आप साइकिल चली जा रही थी, तो यहाँ पे जो है मूवमेंट्स देखा जा रहा है कि मेटल इंडेक्स में आगे क्या होगा। और आखिरी में बात करेंगे ऑटो इंडेक्स की, यहाँ पे लगभग आपके 2019 में एज एक्सपेक्टेड 16 परसेंट का डाउनटिक देखने मिला था और 2020 के बाद जो है थोड़ी प्रेशर ज़रूर एक महीने के बाद बजट में देखने मिली, लगभग 14 परसेंट का डाउनटिक देखने मिला। हालांकि एक पॉजिटिव रिएक्शन है आपको देखने मिले 2021 में, और 2022 में जो है एक टाइप से बॉटम आउट हो रही है ऑटो सेक्टर, तो लगभग 2 परसेंट का एक महीने बजट के पहले रिटर्न्स देखने मिला था।
शुक्रिया शरद इन आंकड़ों को डिटेल में समझाने के लिए। तो बजट के अराउंड बाजार की चाल कैसी रहती है ये शरद ने बता दिया है। और अब आपको बताएंगे वीआईपी शेयर।